ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको mahashivratri से संबंधित जानकारी दूंगा। mahashivratri पर कई राशियां हैं जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। साथ ही धतूरे का प्रयोग कैसे करना है पुत्र प्राप्ति के लिए, धन प्राप्ति के लिए, mahashivratri के वाले दिन कौन-कौन सी राशियां बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इस बार mahashivratri पर बहुत बड़ा योग बन रहा है, पंचग्रह योग बन रहा है, साथ ही सूर्य शनि का योग बन रहा है। शुक्र बहुत ही अच्छी स्थिति में रहने वाले हैं। बहुत बड़ा संयोग आप कह सकते हैं। आज के दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। जिनको पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, संतान का सुख नहीं मिल पा रहा है या धन प्राप्ति में रुकावटें आ रही हैं, दोस्तों उनको mahashivratri वाले दिन भगवान शिव की पूजा जरूर करनी चाहिए। देखो आपको क्या करना है, पांच धतूरे के फल लेने हैं। जो पुष्प वाले होते हैं उनसे बोलते हैं भाई पांच धतूरे के फल दे दें। साथ ही उस दिन आग के पुष्प भी आसानी से मिल जाते हैं पुष्प फूल वालों पर, फूल बेचने वालों पर। ग्यारह आग के पुष्प ले लो, ग्यारह ही बेलपत्र ले लो। प्रत्येक बेलपत्र पर घी और आपको जो थोड़ा सा जो गाय का घी और शहद, ये चीज़ें आपको लगानी है। भगवान शिव का पहले अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद में एक एक बेलपत्र, एक एक चावल का दाना भगवान शिव को समर्पित करेंगे। फिर लास्ट में धतूरे पर पीला चंदन लगा करके हाथ में ले लेंगे और साथ ही आग के पुष्प ले लेंगे और भगवान शिव से प्रार्थना करेंगे, प्रभु मेरी यह मनोकामना पूरी हो, मेरी मनोकामना नहीं पूरी हो पा रही है। उसके बाद भगवान शिव को समर्पित कर देंगे ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए। उसके बाद भगवान को भांग का प्रसाद बना के अर्पण करेंगे और बेर का जो फल होता है वह भगवान को समर्पित करना है और इस दिन बेर का फल खाना भी है। भगवान के सामने दीपक जला के अपनी इच्छा बोले, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों इस दिन आठ राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। सबसे पहली है मेष राशि, दूसरी है वृषभ राशि, तीसरी है कर्क राशि, चौथी है सिंह राशि, पांचवी है कन्या राशि, छठी है तुला राशि, सातवीं है मकर राशि, आठवीं है कुंभ राशि। और साथ ही उस दिन नौवीं जो राशि भाग्यशाली रहेगी वो रहेगी मीन राशि। तो इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा, इन राशि वालों को भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा। साथ ही सभी राशि वाले उपाय करें क्योंकि भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करेंगे। mahashivratri पर इस बार खास योग बन रहा है। यह योग काफ़ी सालों के बाद में आ रहा है। वैसे तो mahashivratri का दिन ही इतना अच्छा होता है, उसमें भी यह शुभ संयोग बहुत ही अच्छा है। इस दिन चौमुखी दीपक भगवान के सामने जरूर जलाएं, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करनी चाहिए, सात परिक्रमा करें, इससे आपको लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। बहुत बड़ा शुभ सहयोग बनने जा रहा है, तो आप यह उपाय जरूर करें और ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। माता पार्वती और भोलेनाथ आपकी प्रत्येक मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे। ओम नमः शिवाय।